बालपन में जब भी हमें माखन खाना होता था हम माखन चुरा के खाते थे हम सभी मित्रे एक के उपर एक चड़ते थे माखन की मट्की को फोड़ते थे और माखन खा लेते थे इसे कहते हैं संगटन की शक्ति अब क्या केवल संगटन ही परियाब्द है अब सबसे अरिक धर्ष्ट पुष्ट जो बालक है वो यदि सबका भार उठाने के स्थान पर उपर चड़ने लगे है तो क्या हम मटकी फोड़ पाएंगे क्या कभी माखन का आनन्द हमें प्राप्त होगा नहीं केवल संघटन परियाप्त नहीं है उसके साथ अवश्चक है संतुलन अभिष्टन होगा और संघटन होगा तो हम सभी अपने लक्षक की ओर जा सकते हैं और संघटन के साथ चलिए संतुलन के साथ चलिए और मेरे साथ प्रेम से कहिए hst